हलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल और यह देखिए अभी साम हो रहे हैं साम किसे बज रहे हैं चार बज रहे हैं और अभी मैं छट पर थोड़ा तहलने आई हूँ और यह देखिए यह लड़किया लोग और यह देखिए दिख गई और यह लोग यहां पर बैठ कर धूप का मजा भी लेती हैं और कुछ कुछ बनाती रहती हैं और देखिए चट पर से हमारे चारो तरफ का व्यू ऐसा दिखता है और इधर साइड में भैंस का तवेला है और इधर देखिए थोड़े दो पौधे हम लोगों ने रोप रखे है और यहां पर देखिए लच्मन बूटी लच्मन बूटी अभी होंगे नहीं क्योंकि ठंड पर रहे हैं विखेर दिया तो चनों के पोधे आ गए हैं इसी में मैंने धनिय को भी रोपा और इसमें देखिए पथर चूल में साइड साइड से सरसो आ गये हैं और अब चल रहे हैं तबेले की तरफ यहां पर साइड भैस का देखिए तवियत खरावे गर्दन उपर करके रखा है दवाई देने के लिए और यहां देखिए यह माला बना रही है और इधर यह पीस को कुछ पाउच होते हैं चोटे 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 उसमें पैकिंग करती है और देखिए य देखिए फीता में कैसे टॉप लगा रही है और जैसे कि पतले फीते से बनाना था पतले फीते मूट चोडे फीते से बनाना है तो चोडे फीते से बनाना है तो बड़ी बड़ी टांके से साइड में टॉप मारते जाना है सारे फीता में जितना भी फीता है सारे में टॉप मारना है इस देखिए कैसे टॉप मार रही है तो देखिए इसी तरह से एक दम सायड साइड में बरेवरे टॉप से मारते रहें जैसे कि इस दो कलर का यादा बहुंब भरा रखना है उसमें ज्यादा बरेपिता लेना है ऑग गुमाते तु Bowl 5 चल आना है निकाल ली और इसी को सुई में ही इसी तरह से चक्र की तरह घुमा देंगी kalau से और इे निकाल ली यह तरह में थोरा और इसले चोड़ा-पारर करके बनाई छोटा सा पिंक कलर लिए हैं, फिर उसमें गृन कलर उसके बाद तुरा सा गॉल्डन कलर फिर गृन कलर फिर गॉल्डन कलर फिर बीट कलर और उसके美味 चार-पंच मौति लगा दी आए और उसके बाद है, इस तरह से बनाई हुई हैं, और यह देखेंए, अब यहाँ पर गॉल ग्रीन फिर गॉल्डेन फिर पिंक और पांच छी मोती उसके बाद बर्ये से यलो में लगाई हैं फिर ग्रीन फिर पिंक और इस तरह दो बना लेंगे इसी तरह आप सबसे उपर में बर्ये फीते लेंगे जिस भी कलर के हैं और उसके बाद उसमें इस तरह से फीते भी का मार देंगे और इस मोती से उस मोती को जूर देंगे इस तरह बन गए माला अब इसे आप जय मालक त्रव यूज कीजिए और ये देखिए मैं अब छट पर से आ गई हूं और अभी बच्चे आएंगे पढ़ाई करने के लिए भी और मैं जा रहीं थोड़ा कीचेन में नास हैं हैं और वाध्य पराई भी कर रही हैं अए इनहें पता भी रही हूं इनकी मम्मी का जीद है कि मेरे ही पास पर हें मेरे पास समयने रहता है मैं बोलती हूं दो मिनट की अंदर लिख के दिखा और बच्चे को समझा कर हूंबर्ग देख कर के मैं यहां पर आ गए हूं यह देखिए मैं सिम्ला मिर्च को कट कर ले रही हूं प्याज कट कर ली हूँ मतर को छील ली हूँ और टमाटर भी कट करके रख ली हूँ और यहाँ सिमना मिर्च को कट कर ली हूँ और धो जूँगी और यह देखिए तेल मैं कराही में डाल रही हूँ और कराही में तेल डालने के बाद मैं इसमें प्याज डालूंगी धो करके प्याज डालने के बाद उसे थोड़ी दिर चलाऊंगी उसके बाद हलका सब्ट होने पर मैं सारे सब्जी डाल देती हूं इसमें सिम्ना मिर्च डालूंगी सिम्ना मिर्च को डाल देने के बाद मैं यह देखिए सिम्ना मिर्च डाल ग मैं इसी में डाल दूंगी मतर डालने के बाद हलका सौप्ठ होने दूंगी हलका सा हलका होने थूरा सा फराई करूंगी और इसके बाद इसमें मैं देखिए तमाटर भी एड कर दूंगी तमाटर को भी मैं धो करके रखी हुई थी और इसे भी मैं एड कर दी हूँ तमाटर ए चला करके इसमें नमक मिला दूंगी अपने स्वाद के अनुसा और पास्ता में ज्यादा नमक पढ़ने में पास्ता ज्यादा ही नमकीन लगेगा और उसके बाद इसमें मिर्च डाल देती हूं और हल्दी डाल देती हूं थोड़ी देर के लिए ज्यादा देर नहीं थोड़ी तो यह मिला दी हूं और अच्छी तरह से मिला दूंगी सारे सबजी को इसमें अच्छी तरह से कोट कर दूंगी मिक्स करूंगी मिक्स करते हुए थोरा सब पकेगा भी और इसे पकाऊंगी और उसके बाद यह देखिए मैगी मसाला है जो कि पांच रुपे का पाउच है और पूरा एक पैकेट में टाल दूंगी और उसके बार ये देखिए थोरा एक बेनिगार ऑicles प्रमा डारूगे एकदम फोरा एक बेनिगार ऑपकेट मिलotta कि यूजिएयाद के आद में इसमें टेमेटो केचप मिला दी हूँ और केचप डालूँगी टेमेटो केचप टेमेटो केचप में पैकेट वाले ही डालती हूँ बोतल लेके रखती नहीं हूँ क्योंकि हमारे यह ज़्यादा यूज नहीं है और यह हमारे पास्ता बन गए है तो आईए आप लोग भी खाई लिजे मैं इन लोग को भी दे देती हूँ और ये देखे बन गए तो आज आईए खा लिजे तो फ्रेंड्स कैसा लगा मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा थोरा सा भी अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब में सपोर्ट कीजिए मेरे वीडियो को भी वाच कीजिए मुझे सपोर्ट कीजिए और मुझे भी आगे बरहाईए प्लीज फिर अगले वीडियो में मिलेंगे और भी अच्छे अच्छे वीडियो में लाती रहूंगी बाव बावाई